बहुप्रतीक्षित BED VS deled मामले के फैसले की अब उल्टी गिनती माननीय सुप्रीम कोर्ट में शुरू हो चुकी है। इस वीडियो में हम लोग डिटेल में बात करेंगे कि फैसला क्या रह सकता है। इसके अलावा फैसला जो कुछ भी हो, किस प्रकार से केंद्र सरकार अपने हिसाब से फैसले को डिफाइन कर सकती है और हार के भी कैसे जीता जा सकता है, इसके रिगार्डिंग डिटेल में बात करेंगे। अंत तक जुड़े रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। माननीय सुप्रीम कोर्ट से टोटल पाँच प्रकार के ही फैसले आने की उम्मीदें हैं। पहला फैसला ये हो सकता है कि बीएड के पूरी पक्ष में आ जाए, यानी जिस तरीके से भी वर्तमान स्थिति है कि प्राथमिक स्तर की शिक्षक भर्ती आएगी तो बीएड भी शामिल होगा और डीएलएड भी शामिल होगा, ये पहला फैसला हो सकता है। दूसरा ये हो सकता है कि टोटल बीटीसी के फेवर में फैसला आ जाए, यानी बीएड को पूरी तरीके से बाहर कर दिया जाए, ये दूसरा फैसला हो सकता है। तीसरा फैसला ये हो सकता है कि एक नरम रुख माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा अपनाया जा सकता है और बीटीसी को प्रथम वरीयता देते हुए बीएड को शामिल किया जाए। इससे बीएड को कुछ खास फायदा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि अब किसी भी राज्य में देख लीजिए बीएड की संख्या पर्याप्त हो चुकी है। जैसे उत्तर प्रदेश में देख लें तो जो लास्ट वैकेंसी थी उसके बाद से डीएलएड 2017 बैच 18, 19, 20, 21 और 22 बैच, लगभग पाँच बैच तैयार हो चुके हैं और पांचों में से अगर आप डेढ़ लाख भी केवल संख्या रखें तो साढ़े सात लाख की संख्या हो जाती है। साढ़े सात लाख में से अगर पचास हज़ार भी वैकेंसी आती है तो मोर देन सफिशियंट है, इसी में से सीटें भर जाएंगी। तो अगर प्रथम वरीयता भी मिलती है तो उस कंडीशन में बीएड को कुछ खास फायदा नहीं होगा। ठीक है, ये तीसरे तरीके का फैसला हो सकता है जो कि नरम रुख हो सकता है माननीय सुप्रीम कोर्ट का, यानी कि डीएलएड को बीटीसी को प्रथम वरीयता देते हुए बीएड को भी शामिल किया जाए। ये तीसरा फैसला हो सकता है। चौथा फैसला ये हो सकता है कि राज्यों पर छोड़ दिया जाए कि राज्य सरकार जिस प्रकार से अपने यहाँ व्यवस्था रखना चाहती है, क्योंकि शिक्षा समवर्ती सूची में, तो राज्यों पर भी ये छोड़ा जा सकता है कि जो जिस भी राज्य सरकार के द्वारा जिस भी कैंडिडेट को एलिजिबल मानना चाहती है वो मान सकती है। तो इस कंडीशन में फिर से विवाद ये उत्पन्न होगा कि फिर इसके लिए कैसे क्राइटेरिया सेट होगा कि किस कंडीशन में ये माना जाए कि हमारे पास डीएलएड पर्याप्त है और किस कंडीशन में ये माना जाए कि हमारे पास डीएलएड पर्याप्त नहीं है। यानी एक थ्रेशोल्ड सेट करना होगा, अन्यथा राज्य सरकार फिर से अपनी मनमानी करने लगेगी और फिर मामले कोर्ट में जाने लगेंगे। इसके लिए पर्टिकुलर एक थ्रेशोल्ड सेट करना ही होगा कि जितनी वैकेंसी होगी उसका दस गुना अगर डीएलएड अभ्यर्थी है तो उसे पर्याप्त माना जाएगा और उस कंडीशन में बीएड को शामिल नहीं किया जाएगा, और अगर दस गुना से कम है तो उस कंडीशन में बीएड पूरी तरीके से एलिजिबल होगा। यानी इस प्रकार का कोई क्राइटेरिया सेट होगा तभी जाकर के ये चौथे प्रकार का फैसला एक तरीके से इंप्लीमेंट किया जा सकता है सही तरीके से। तो ये चौथे प्रकार का फैसला हो गया। और पांचवें प्रकार का फैसला, माननीय सुप्रीम कोर्ट कुछ प्रतिशत सीटें, जितनी वैकेंसी आएगी किसी भी राज्य में उसमें कुछ प्रतिशत सीटें रिजर्व कर दे डीएलएड के लिए और कुछ प्रतिशत सीटें ओपन रख दे कि जिसमें बीएड और डीएलएड दोनों फाइट कर सकते हैं। हालांकि इसकी संभावना कम है क्योंकि इसमें बहुत सारे विवाद उत्पन्न हो जाएंगे। ठीक है, तो ये टोटल पांच प्रकार के फैसले हो सकते हैं। बहुत सारे अभ्यर्थियों का ये भी कमेंट हो सकता है कि क्या ये फैसला नहीं आ सकता कि बीएड और डीएलएड कोर्स को बिल्कुल इक्वल कर दिया जाए। ये कभी पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि दोनों इक्वल करने का मतलब कि दोनों एक दूसरे के जगह अल्टरनेट के तौर पर यूज किए जा सकते हैं। जैसे कि डीएलएड कोर्स कभी भी बीएड के बराबर नहीं हो सकता, क्योंकि डीएलएड की मिनिमम एलिजिबिलिटी जो है वो एनसीटी की गाइडलाइन के अनुसार इंटरमीडिएट है। इंटरमीडिएट के बाद आप डीएलएड में एडमिशन ले सकते हैं, चाहे आप राजस्थान का देख लीजिए, चाहे आप बिहार का देख लीजिए, तो वहाँ पर इंटरमीडिएट के बाद ही डीएलएड में एडमिशन मिल जाता है। लेकिन अगर हम लोग बात करें उत्तर प्रदेश की, तो यहाँ पर ग्रेजुएशन के बाद से एडमिशन मिलता है। तो जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो इंटरमीडिएट ही है डीएलएड के लिए, और उस कंडीशन में ये कभी भी बीएड के बराबर इक्विवेलेंट नहीं माना जा सकता, क्योंकि जो मिनिमम एलिजिबिलिटी है वो इंटरमीडिएट ही है, तो इसके बराबर कभी नहीं किया जा सकता। तो ये आप अपने मन से भ्रम निकाल दीजिए कि डीएलएड को कोई ब्रिज कोर्स करा करके टीजीटी और पीजीटी में कभी भविष्य में शामिल किया जाएगा, कभी पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि मिनिमम एलिजिबिलिटी में अंतर है जो ग्रेजुएशन के बाद बीएड वाले करते हैं और डीएलएड वाले इंटरमीडिएट के बाद करते हैं। कुछ अपवाद हैं, जैसे कि उत्तर प्रदेश ग्रेजुएशन के बाद करता है, ये अपवाद के तौर पर देखा जाएगा। बहुत से अभ्यर्थियों का ये कमेंट हो सकता है कि पांचों प्रकार के फैसले जो आपने बताए हैं उसमें पांचों में डीएलएड है और बीएड किसी किसी में शामिल है। आप खुद सोचिए कि बीएड की एलिजिबिलिटी को तय करना है, डीएलएड तो पहले से एलिजिबल है, वो तो पांचों में रहेगा ही रहेगा ना, आप डीएलएड को कैसे बाहर कर देंगे? ऐसा थोड़ी फैसला आ जाएगा कि डीएलएड को बाहर कर दिया जाए और बीएड को शामिल कर दिया, इस प्रकार का फैसला थोड़ी आएगा। कोई भी फैसला आएगा तो वो डीएलएड के फेवर में ही रहेगा, यानी कि डीएलएड उसमें शामिल रहेगा ही रहेगा। पात्रता तो तय करनी है बीएड की, इस वजह से जो भी अंदर या फिर बाहर करने का सवाल उठेगा वो बीएड के लिए उठेगा, डीएलएड तो हमेशा पात्र रहेगा। अब एक बार बात करने जा रहे हैं कि माननीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला चाहे जो भी हो, लेकिन किस प्रकार से केंद्र सरकार अपने हिसाब से इस फैसले को मॉडिफाई कर सकती है भविष्य में, इसके बारे में बात कर लेते हैं। मान लीजिए एक परसेंट ही सही, ये मान करके चला जाए कि अगर बीएड के अगेंस्ट में फैसला आ गया, यानी बीएड को बाहर कर दिया जाए गया और एनसीटीई का वो 28 जून 2018 का नोटिफिकेशन गजट को रद्द कर दिया गया, जिस प्रकार से माननीय जोधपुर हाईकोर्ट ने किया था, उस कंडीशन में क्या होगा? देखिए, डीएलएड के पक्ष में सबसे बड़ा और मजबूत पक्ष यह है कि माननीय जोधपुर हाईकोर्ट का फैसला है, और बीएड के पक्ष में सबसे बड़ा और सबसे मजबूत पक्ष यह है कि इसके साथ एनसीटी और केंद्र सरकार है। एनसीटी जो कि रेगुलेटरी बॉडी है वो बीएड के साथ में है, और केंद्र सरकार जो कि कानून बनाती है वो भी बीएड के पास है, वो भी बीएड के पक्ष में है। तो उस कंडीशन में फैसला जो कुछ भी हो, माननीय सुप्रीम कोर्ट अगर बीएड के अगेंस्ट भी फैसला देती है, बावजूद इसके केंद्र सरकार अगर चाहे तो बीएड को बैकडोर से एंट्री दे सकती है। कैसे, ध्यान से समझिएगा। माननीय सुप्रीम कोर्ट में जो मामला चल रहा है वो इस बात पर है ही नहीं कि पॉलिसी मैटर में दखल दिया जाए या ना दखल दिया जाए। पॉलिसी मैटर ये होता है कि जो भी रेगुलेटरी बॉडी, यानी कि जो कानून के अंतर्गत जो संवैधानिक संस्था है वो पूरा अधिकार रखती है कानून बनाने के लिए। एनसीटी ने कानून बनाया, उस कानून पर चर्चा ही नहीं हो रही है, लेकिन एनसीटी किस कानून को बनाएगी, उस कानून को बनाने के लिए उसके पास क्या-क्या अधिकार होंगे, उसके लिए भी एक कानून होता है जिसे हम लोग एनसीटी नियमावली उन्नीस सौ तिरानवे के तौर पर जानते हैं। उन्नीस सौ तिरानवे में जो एनसीटी का एक्ट था उस नियमावली के अंतर्गत ही कानून बनाना होगा। कानून बनाने की प्रक्रिया आप उससे इतर नहीं जा सकते। कहने का मतलब कि आप तानाशाही नहीं कर सकते कि आप अपने हिसाब से नियम बना देंगे। जो नियमावली में लिखा गया है उसी नियमावली के अंतर्गत आपको नियम बनाना होगा, और इस प्रक्रिया की जांच की जा रही है माननीय सुप्रीम कोर्ट में, यानी कि पॉलिसी मैटर में दखल दिया ही नहीं जा रहा है। वो तो एनसीटी का हक है, एनसीटी कानून बना सकती है, लेकिन क्या अपने अधिकारों का गलत प्रयोग तो नहीं किया एनसीटी, ये जांच कर रहा है माननीय सुप्रीम कोर्ट। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं कि देखिए, मान लीजिए एक परसेंट ही अगर मान लिया जाए कि बीएड के अगेंस्ट में फैसला आ गया, उस कंडीशन में होगा क्या, ध्यान से समझिएगा। स्क्रीन पर आप राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे यानी कि एनसीटीई एक्ट उन्नीस सौ तिरानवे देख पा रहे हैं। इस एक्ट में ये महत्वपूर्ण प्रावधान मेंशन किया गया है कि कोई भी कानून या फिर अगर इस प्रकार का नोटिफिकेशन जारी किया जाता है तो उससे पहले एक कमेटी बनानी होगी और उस कमेटी की सिफारिश के आधार पर पूरे देश भर पर इसके लिए कानून बनाया जा सकता है। पूरा विवाद इसी बात पर को लेकर के मचा हुआ है कि एनसीटी ने इस प्रकार का कोई भी कमेटी नहीं बनाया था, बिना कमेटी की सिफारिश के इस प्रकार के फैसले लिए गए हैं। तो अब अगर माननीय सुप्रीम कोर्ट बीएड के अगेंस्ट में मान लीजिए एक परसेंट भी मान लीजिए कि अगर फैसला दे देती है, तो अब केंद्र सरकार इस एनसीटी एक्ट उन्नीस सौ तिरानवे में ही अगर संशोधन कर दे तो निश्चित तौर पर बीएड अभ्यर्थी बैकडोर से एंट्री ले पाएंगे। अब कैसे संशोधन करना है, इस एनसीटी एक्ट के उन्नीस सौ तिरानवे में जो वो पॉइंट मेंशन किया गया है कि आपको एक कमेटी बनानी होगी और इसकी सिफारिश को लागू कर सकते हैं, तो वहां पर एक सब सेक्शन ये जोड़ना होगा कि अगर इक्यावन प्रतिशत, ध्यान से समझ लीजिए, इक्यावन प्रतिशत यानी कि आधे से ज्यादा एक भी राज्य अगर आधे से ज्यादा एक भी राज्य अगर एनसीटी के उस आ, आ, सिफारिश को जिसके जिसे वो लागू करना चाहती है, अगर उसके लिए राजी है तो वो पूरे देश भर पर लागू करने के लिए मान्य किया जा सकता है। तो अगर इस प्रकार का कोई एक सब सेक्शन जोड़ दिया जाए जिसमें, क्योंकि बीएड के वकील के द्वारा ये तर्क दिया गया था कि 19 राज्य हमारे पास बीएड को शामिल कर रहे हैं, यानी कहीं ना कहीं वो बीएड के साथ हैं, तो इस प्रकार का अगर संशोधन कर दिया जाए तो ये बीएड माननीय सुप्रीम कोर्ट से हारने के बावजूद भी अब एनसीटी के कानून के अंतर्गत वो बैकडोर से एंट्री कर सकती है, क्योंकि जो भी बवाल मचा हुआ है वो एनसीटी के कानून को लेकर के हुआ है। अब कानून के कानून में ही संशोधन कर दिया गया कि अगर 50 प्रतिशत से ज्यादा राज्य यानी कि आधे से ज्यादा राज्य, एक भी ज्यादा राज्य हुआ तो वो अगर सिफारिश देते हैं कि इस प्रकार का बीएड को शामिल किया जाए तो निश्चित तौर पर अगर उसमें संशोधन कर दिया जाए कि इस प्रकार से अगर आधे से ज्यादा राज्य संशोधन के लिए या फिर एक तरीके से बीएड को शामिल करने के लिए पैरवी करते हैं, उस कंडीशन में ये कानून माना जा सकता है, तो उस कंडीशन में बीएड को बैकडोर से एंट्री मिल जाएगी। पहला तो ये हो सकता है। दूसरा क्या होगा, ध्यान से समझिए। दूसरा ये हो सकता है कि आरटी एक्ट के धारा 23 के उपधारा 1 और उपधारा 2 में लेकर के बवाल मचा हुआ है कि केंद्र सरकार के पास शक्ति है, राज्य सरकार और एनसीटी ने जो कानून पारित किया उसके अंतर्गत एनसीटी एक्ट के उन्नीस सौ तिरानवे का सही से पालन नहीं किया गया, तो उसमें भी संशोधन अगर ये कर दिया जाए कि केंद्र सरकार किसी भी पक्ष में डायरेक्टली एनसीटी को यानी कि जो रेगुलेटरी बॉडी है उसको डायरेक्शन दे सकती है, तो उस कंडीशन में भी कहीं ना कहीं ये डायरेक्टली चीजें बीएड को शामिल किया जा सकता है। देखिए ये चीज मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि देखिए संवैधानिक संस्था जो भी हो, लेकिन केंद्र सरकार किस तरीके से आप देख रहे होंगे कि जो भी पार्टियां जीतती हैं बावजूद इसके तोड़ मोड़ करके सरकार बनी जाती है। तो अगर केंद्र सरकार इस काम में इंटरेस्ट ली कि कैसे भी करके हमें बीएड को शामिल करना है, तो पचासों रास्ते हैं जिसके माध्यम से माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले का रिस्पेक्ट करते हुए, माननीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद भी कानूनों में बदलाव करते हुए बीएड को साफ सुथरे तरीके से प्राथमिक शिक्षक भर्ती में एलिजिबल माना जा सकता है। ये पूरी तरीके से अब डिपेंड करेगा केंद्र सरकार की इच्छा शक्ति पर कि वो वाकई में बीएड को शामिल रखना चाहती है या फिर सिर्फ वोट बैंक के लिए इस पूरे मुद्दे को हाईलाइट कर रही है। तो ये सभी चीज़ें अब भविष्य के गर्त में कि किस प्रकार से कानूनों में बदलाव किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, क्योंकि पहले तो माननीय सुप्रीम कोर्ट का फैसला ही डिपेंड करेगा कि बीएड रहेगा या नहीं रहेगा, और बावजूद इसके अगर निकाल भी दिया जाता है तो भी बैकडोर से एंट्री के पचासों तरीके हैं कानून में संशोधन करने के लिए। और जैसा कि आपको ज्ञात होगा केंद्र सरकार इस समय मेजॉरिटी में है, तो उसको कोई भी संशोधन करने में कोई दिक्कत आएगी ही नहीं आएगी। तो पूरा अब दारोमदार जो है वो केंद्र सरकार पर ही है कि किस तरीके से वो बीएड को बैकडोर से एंट्री देना चाहती है अथवा नहीं देना चाहती है। उम्मीद करता हूं आपके सभी डाउट्स क्लियर हुए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।